नमस्कार, आप देख रहे हैं सत्ता विमर्श और मैं हूं किरण राय। बात कांग्रेस की। कांग्रेस में युवा नेताओं के बागी तेवरों के बीच पार्टी में बदलाव की मांग तेज हो गई है। इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक कांग्रेस के 23 नेताओं ने पार्टी अध्यक्ष sonia gandhi को चिट्ठी लिखकर ऊपर से नीचे तक संगठन में बदलाव की डिमांड की है। चिट्ठी लिखने वालों में पाँच पूर्व मुख्यमंत्री हैं, congress working committee के सदस्य, सांसद और कई पूर्व केंद्रीय मंत्री शामिल हैं। आप जानते हैं कि इसी महीने अंतरिम अध्यक्ष के तौर पर sonia gandhi का कार्यकाल खत्म हो रहा है और इस मुद्दे को लेकर कल यानी सोमवार सुबह 11 बजे congress working commitee की बैठक रखी गई है। बैठक से ठीक पहले इन नेताओं की चिट्ठी को एक चुनौती के तौर पर देखा जा रहा है। पंद्रह दिन पहले कांग्रेस आला कमान को भेजी गई इस चिट्ठी में ऐसी तमाम बातों का जिक्र है जो लीडरशिप को चुभ सकती है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इसमें जिन तीन प्रमुख मांगों का जिक्र किया गया है वो कुछ इस तरह से है। पहला, लीडरशिप फुल टाइम यानी पूर्णकालिक और प्रभावी हो, जो कि एक्टिव रहे और उसका असर भी दिखे। दूसरा, congress working committee के चुनाव करवाए जाएं। तीसरा, सबसे अहम बात है कि इंस्टीट्यूशनल लीडरशिप मैकेनिज्म तुरंत बने ताकि पार्टी में फिर से जोश भरने के लिए गाइडेंस मिल सके। कांग्रेस में इसे बदलाव की बयार भी कह सकते हैं। बहुत बड़ी चुनौती है इस बदलाव के पीरियड में। अब देखना यह है कि कांग्रेस अध्यक्ष क्या निर्णय लेती हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। देखते और सुनते रहिए सत्ता विमर्श।